हाई फ्रेंट गुड मॉनिंग नमस्कार सर्सिकाल, आज मैं डिस्क्स करने वाला हूँ कि हम अपने घर में कंटेनर गार्णमी में अपने फ्री में प्लांट कैसे मल्टीप्लाइ कर सकते हैं, और आपको बार-बार भाय करने की जुरूरत नहीं है, तो आप फ्री में से हैं एक नजर की मैथर कौन कौन से हैं उसके बाद हम डिटेल में डिस्कूस करेंगे बाद ऌ 앞에 हैं युट न में ऑ़ खिल समयाय के झाल,व्लोका परीप्दाश्ध झाल,व्लोका अंग finance, जिस्दू速ष्ड़ में तवान हैं,श जिन ज Gil न खिला के लिएकवावम का फिल मान ग्तितता शाओ़ website, in और में आव पाalth Jun हलो फ्रेंट चलिए हम डिस्कुस करते हैं कि हमने यो लास्ट येर एक ये मदर प्लांट है इससे हमने कटिंग लगाई थी दो तीन कटिंग लगाई थी उसमें से जो एक कटिंग है वो ग्रो कर गी और आज इसको हम रीपॉट कर रहे हैं तो ये बड़ा मतलब बड़ा दिल को स्कून देता है कि भी इसको हमने को मल्टिप्ले आज इसको समाल पॉट से इनकाल के हम इसको हमने कोकोपीट और गार्डन सोयल और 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 अर्गेनिक मनियोर हमने यूज किया है पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए तो ये प्लान्ट है जो हमने रीपॉट करना है ये जो पॉट देख रही हो आप यह हमने बाय किया था जंता नासरी मिलेर कोटला से लास्ट ड्रेनिंग होल आ वहीं से हमने करवा लिया था इसमें कम कम 25 समय है और यह कोको पीट है और यह गार्डर शोयल और यह समने जो निजर आ रही है यह मनियूर है तो नीचे हमने थोड़ा कंक्रीट डाल दिया इसके नीचे उसके उपर हमने एक लेयर टॉप लेयर एक इंची की एक दो इंची की लेयर जो है कुकोपीट की लिए है इसके उपर हमने फिर गार्डन सोयल डाल दिये तो गार्डन सोयल डाल के बाद इसको लेवल करके तो यह बड़ा ही मतलब आप जदी इस काम को इंज्वाय करोगे तो बहुत अच्छा लगता है तो यह प्लांट है इसको मैंने पानी डाल दिया था थारोली पानी डाल दिया उसको ऐसे फिक्स करना हमने प्लांट में तो यह थोड़ा सा सेंटर में उसको डिजस्ट करने के लिए मिट्टी की थोड़ी सी हमने लियर लगा दिया अब जो बाकी जो साइटों पर डालना उसमें मैंने जो तीनों हैं कोको पीट और यह और और गैनिक मनियोर जो है जो और हमने कोको पीट जो है वन थर्ड कोको पीट हमने मिक्स कर लिया तो कोको पीट मिक्स करने का परपर हमारा यही है तो जब इससे ड्रेने जो है प्लांट वो अच्छी हो जाती है इसको थारो मिक्स कर लेना है और जब यह पूरी मिक्स हो जाए जैसे हम देख रहे हो इसको प मतलब मजे वाला काम है बड़ा आपको जदी शौक है तो इससे बड़ा स्कून मिलता है यह मैंने दुशेरे के दिन यह प्लांट जो है इसको रीपॉट किया था तो फ्रेंट जब भी कर सकते हो जदी आपको भी शौक है जो मॉंसून का सीजन होता है उसमें लास्ट यूर मै सब्सक्राइब दूस्तो यह क्यूटा ही है तो मुझे लगता है दोस्तो यह बड़ा आप भी घर पर कर सकते हो अआप ही multiply कर सकते हैं मैंने 2-3 plant और मैं दिखाता हूँ आपको जो मैंने multiply किए तो इससे हम free में plant जो है आपको नर्सरी से बार बर बाय करने की जिरो होते हूँ यह कुछ plant हैं जो मैं आपको बताऊंगा तो यह जो प्लांट या जो स्प्पाइटर प्लांट यह बड़ा यह भी क्येर कम क्येर मांगता है। ब क्योंट में समय से प्लांट जो प्लांट है जो were n arrivé रहते हैं। एक तो मैंने वर्टिकल गाडनिंग का बॉतलिंग गाडनिंग की थी मैंने वर्टिकली तो उसमें भी मैं लगाया उसमें से भी अप अपस निकलना शुरू हो गया और दो तिन जगा मैंने और लगाया और यह देखो अभी और कितने इसमें से प्लांट बन गए हैं जो आप म में multiply कर सकते हो यह तब होगा जदी आपको शौक है जदी आपको पता है knowledge है यह आप तब ही कर सकते हो और एक जो plant जो हमारे घर में easily पाए आता है इसको बोलते हैं snake plant भी बोलते हैं और यह बड़ा known है कि यह 24 hour और नाइट में भी ऑक्सीजन प्लांट देता है लेकिन कितनी ऑक्सीजन देता है इसको हम छोडते हैं लेकिन अक्सर यह हम पढ़ते हैं आटीकल आते रहते हैं कि यह आप फाइब प्लांट जो इंडोर के आपके घर में जो है पॉजिटिव नर्जी आएगी यह जो सकते हो इज़ी कवा sécurité लेँ लका सकते हो यह मुझे kभी मुर्टा नहीं तो यह तो gratis रहां लाखों आप बना सकते हो चैजकर सच आफ्रप्लांट डेकल dya stimulating चलिवे हैं ऐा demands कि यह बढ़ा प्यान सिक्राइगा बांट है इसकी भी kटिंग आप पीजिली ग्रो कर सकते हो लेकरन कटिंग बंच लेकिए ना तीन चार कटिंग लेकि आप ग्रोगर तो यह मैं लास्ट ये छोटा प्लांट जो पड़ा लगा था ये दिखो कितना अच्छा ग्रोग गया है एक मैंने अपने इंडोर रखा हुआ है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए यह भी इतना अच्छा प्लांट प्रेंट जब बात करते हैं सनीक प्लांट की इसका पहले तो एक प्लांट लगा हुआ है एक पंच लगा हुआ है उसमें से मल्टिप्लाई खुद होता रहता है पूरा कमला भर जाता है यह मैंने एक लीव काटके भी लगा दिया और उसमें से भी देखो यह रूटा आटोमेटिकली यह एक नन्ना सा प्लांट उगरा है तो यह तो एजीली ग्रो होता है आप खुद ही मल्टिप्लाई होता रहता है और आप बात करते हैं डैफन उसके बाद इसको भी पार्टिंग करके न्यू पॉर्ट में लगा दूगा तो यह मार्कडेट्सों का एक प्लांट देते हैं तो यह आप इजीली गर में बना सकते हो प्लांट मल्टिप्लाई कर से रहन यह है मनी प्लांट का को ना बताया था मैंने वीडियो डाला था इस इसमें भी दिखिए आप देखोगे इसमें भी जो रूट्स ननी सी रूट्स निकलती रहती है इसको भी आप एक एक काटके एक अलग प्लांट निकलाएगा वहां से यह इजीली गरो हो जाता है तो यह मैंने कोर्स ते का वीडियो डाला था अब बात करते हैं पूलियस की यह मैंने यूनिवर्स्टी लुजयाना से बाई किया था लास्ट यह और उस प्लांट से मैंने सीड कॉलेक्ट किये थे इस साल भी मैंने यह ग्रो किया है यह दिखो कितना अच्छा लग रहा है बहुत सुन्दर लग रहा है तो यह इजीली गरो हो जाता है इस बार भी जो कटिंग लगा देनी है इसमें बंच लगा देना उसमें से मतलब आदे से ज्यादा तो ग्रो हो जाती है और यह है हभीकस हभीकस भी मैंने कम से कम 8-9 प्लांट ग्रो किया है यह प्लांट मेरा अबर वाटरिंग के वज़ा से और शेड में पड़ा था इसकी हालत हो गया इस प्लांट के जो लीव्ज है काटके तो यह भी भी ग्रो हो जाएगा 100% ग्रो होगा तो यह बड़ा अच्छा प्लांट है इसमें फूल आते हैं सर्द्यों में तो यह प्लांट जो है आप देख रहे हो हो यह पाइन एपल है तो मेरे घर में मसमी लगी थी मैंने मसमी जाएगा यह देखो यह भी ग्रो हो गया तो मैं यह बाय करने की बात कर रहा था लेकर अब देखो जोड़ी शौक है तो आप यह इसके लीव भी निकल आया उपर से आप देखें कि अच्छा लग रहा है यह प्लांट है तो जोड़ी शौक है तो पॉसिवला जोड़ी गया अपने पौदा उसके पॉलीथीन लगा के लिए बर देना बस तो उपर से पहले यह इतना जैसे कर रहना है यह पीट के बर देनी है और जो सिल्वर पेपर होता है उसके साथ उसको लपेट देना है तो इसको कम से काम 20 जन का टैम लगता है तो यह उसकी जो ग्रो कर ज देना है तो जब उसको खोल के देखोगे तो यह लोगी यह भी हमने प्लांट ग्रो कर लिया आप इसमें पॉर्ट में लगा दिना है तो सो फ्रेंट मुझे लग रहा है आपको यह अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा जदी अच्छा लगा तो शेर जिरूर अधाल अदाव कि अधाल आपको यह लगा माः है